नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING। दोस्तों तारीख है 8 दिसंबर 2021 और यहाँ पे 9 दिसंबर 2021 के लिए यानी कि थर्सडे एक्सपायरी डे के लिए NIFTY के फार्मा, मेटल, आईटी और साथ ही FINANCIAL स्टॉक के आंसर्स लेकर आपके सामने हाजिर हूँ। तो चलिए शुरुआत करता हूँ, लेकिन उससे पहले बता दूँ RK TRADING मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो जरूर डाउनलोड कर सकते हैं। लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के साथ साथ आपको वहाँ पे टेक्निकल चार्ट, स्टडी मटेरियल और आईपीओ रिलेटेड खबरें आपको मिलते रहती है, तो आप जरूर ज्वाइन करें। टेलीग्राम चैनल पर भी सुविधा अवेलेबल है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग फार्मा इंडेक्स को देखेंगे, उसके बाद फार्मा इंडेक्स के साथ साथ मेटल, आईटी और फाइनेंशियल के सारे स्टॉक्स को भी देखने की कोशिश करेंगे। तो चलिए एस्ट्राजेनेका से स्टार्ट करते हैं। और एस्ट्राजेनेका 3200 के ऊपर निकलने के बाद मूवमेंट करेगा एस्ट्राजेनेका। अभी फिलहाल अभी थोड़ा साइडवेज है, निगेटिव जोन में छोड़ देंगे। अरबिंदो फार्मा की बात करें, अरबिंदो फार्मा में ऑलरेडी मैंने शॉर्ट टर्म कॉल दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। वो 30 मिनट 30 सेकंड का एक वीडियो था। इसको 700 कल ये एक अच्छा मूवमेंट करना चाहिए, 705 के ऊपर निकलने के बाद 720 तक के टारगेट आपको अरबिंदो फार्मा दिखा सकता है। बायोकॉन की स्टार्ट करें, बायोकॉन में भी एक मूवमेंट है, लेकिन 390 नेक्स्ट टारगेट, उसके बाद क्लोजिंग पर 410 तक के टारगेट आपको बनेंगे। केरला हेल्थ केयर की बात करें, देखिए ये अभी इस बैंड के अंदर ट्रेड कर रहा है ना, तो लोअर बैंड से आप अपर बैंड की तरफ जाने की कोशिश करें तो इसका फाइनल टारगेट अभी बताऊं इस बैंड का तो 480 रुपये का बनेगा। कल अगर ये ऊपर 465 को ब्रेक करता है तो 480 तरफ जाने की कोशिश कर सकता है। सिप्ला 920 के ऊपर पोजीशन बनाए तो ज़्यादा बेहतर होगा, 920 के ऊपर जाएगा तो 940 तक के टारगेट बनेंगे। हाँ, तो सिप्ला 920 के ऊपर अभी कुछ नहीं। डिवीज लैब की बात करते हैं, डिवीज लैब ऊपर के साइड में अभी सैंतालीस सौ के ऊपर की क्लोजिंग चाहिए तब अड़तालीस सौ उनचास सौ के टारगेट बनेंगे। डॉक्टर लाल पैथ लैब, देखिए डॉक्टर लाल पैथ लैब में मूवमेंट 3600 के ऊपर बनेगा या 3650 के ऊपर, उसके पहले नहीं कुछ कर सकते। डॉक्टर रेड्डी अप साइड में अगर पैंतालीस छियालीस सौ के ऊपर जाएगा तो 4650 से 4700 तक के टारगेट बनेंगे। क्लियरमा फार्मा की बात करें, देखिए फार्मा में अब वापस से रिवर्सल हो रहा है, काफ़ी बॉटम आउट किया हुआ है। और यहाँ से यहाँ से 520 और 520 के बाद 523 से 40 तक के टारगेट बनेंगे। ग्रेनुअल्स इंडिया की बात करें, ग्रेनुअल्स इंडिया में जैसा कि ये कह रहा था कि यहाँ की शॉ ये जो बना हुआ है एक ट्रायंगल पैटर्न समझ लीजिए, प्राइस चैनल समझ लीजिए, इसने एक इस लोअर एंड को, लोअर बैंड को टच करने के बाद अपर बैंड की तरफ गया, वहाँ पर से ब्रेकआउट कल ही बात हो चुका था कि 315 से 20 के ऊपर निकलेगा तो आपको एक बड़े टारगेट की तरफ के लिए रेडी हो जाएगा 340 के टारगेट, यानी कि अब टारगेट जो नया बनेगा वो 330 से 340 तक का ये टारगेट बनेगा। लुपिन अभी होल्ड कर रहा है ऊपर की साइड में 900 के ऊपर अगर निकलता है लुपिन तो 910 से 920 तक का टारगेट बनेगा लुपिन में। और इसके अलावा अगर नोवार्टिस की बात करें, लेकिन नोवार्टिस की बात करें इससे पहले फार्मा इंडेक्स को भी देख लें तो फार्मा इंडेक्स में ब्रेकआउट यहाँ से बॉटम आउट हुआ है और यहाँ से आप साइड में 13,600 के ऊपर, 13,550 के ऊपर भी निकलता है, तेरह हज़ार छः सौ, छः सौ पचास तक के टारगेट दिखा सकता है। अभी देखिए नोवार्टिस पे आते हैं, नोवार्टिस में आप साइड में कम से कम 830 के ऊपर निकला तो 850 से 60 तक के टारगेट बनेंगे। फिलहाल नोवार्टिस साइडवेज जोन में फंसा हुआ है। पिरामल की बात करें तो पिरामल इस लेवल के ऊपर अगर आप साइड में निकलता है पिरामल, यानी कि लगभग लगभग 2700 वाला टारगेट तो हमारा होने को है, लगभग 2650 के ऊपर निकलेगा तो 2700 तक के टारगेट आपको पिरामल दिखा सकता है। स्ट्राइड्स फार्मा की बात करें तो स्ट्राइड्स फार्मा में अगर ऊपर की साइड में निकल, देखिए ये स्टॉक्स में ख़राब नहीं है स्टॉक, लेकिन इस स्टॉक के साथ प्रॉब्लम कुछ है अंदरूनी जो पता नहीं चल रहा, बाज़ार को पता है, हम लोगों को पता नहीं, इस वजह से स्टॉक में मूव नहीं हो रहा है। अप साइड में ये कम से कम 480 के ऊपर की क्लोजिंग चाहिए, तब ये 500 तक के टारगेट दिखा सकता है। सन फार्मा, सन फार्मा ऊपर की तरफ में अभी कुछ नहीं, 770 के ऊपर जाएगा तब पोजीशन बनाएंगे। 770 के ऊपर जाने के बाद 780 से 790 तक का टारगेट बनेगा सन फार्मा में। टोरेंट फार्मा की बात करें, टोरेंट फार्मा में ब्रेकआउट आ गया है। अप साइड में देखिए टोरेंट फार्मा अब 3150 के ऊपर निकला, 3200 तक के टारगेट आपको दिखा सकता है। वोकट की बात करें, वोकट में कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, वोकट में मूवमेंट 460 के ऊपर होगा, 55 से 60 के ऊपर अगर निकलेगा तो आपको ये फिर 475 से 500 तक के टारगेट भी दिखा सकता है वोकट फार्मा। तो ये इतनी था NIFTY के फार्मा पे व्यू। चलेंगे मेटल की तरफ, लेकिन सबसे पहले मेटल इंडेक्स में देखें क्या मूवमेंट आ रहा है। बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट कर रहा है मेटल इंडेक्स। अब देखिए metalstocks पे आपको खासकर कुछ स्टॉक जैसे जे एस डब्ल्यू स्टील वगैरह पे नज़र रखना है, लेकिन एक एक करके हम लोग सारे स्टॉक्स को देखने की कोशिश करेंगे। अडानी इंटरप्राइजेज, चलिए अडानी इंटरप्राइजेज में अप साइड में जाएगा, अगर ऊपर की साइड में तोड़ देता है किसी भी कारणवश सत्रह सौ पचहत्तर, सत्रह सौ अस्सी के ऊपर, तो भी अठारह सौ दस, अठारह सौ बीस तक के टारगेट देने की कोशिश करेगा। एपीएल अपोलो ऊपर की साइड में 950 का एक रेजिस्टेंस एरिया, 950 को ब्रेक करेगा तो 975 से 1000 तक के टारगेट दिखाएगा। तो एपीएल अपोलो के बाद आगे बढ़े और कोल इंडिया की बात करें, को, को, कोल इंडिया ऊपर की साइड में एक सौ बावन तिरपन के ऊपर निकलेगा तो 155 से सत्तावन का लेवल दिखाएगा। हिंडाल्को की बात करें तो हिंडाल्को में ब्रेकआउट सक्सेसफुल हो गया है और 460 का एक टारगेट था, उस एक 460 का टारगेट डन। तो यहाँ इस बॉक्स के एरिया से बाहर जैसे ही निकला, चल कल भी मैं हम लोगों ने बात किया था इस बारे में, अगर याद है, अगर आप पूरा फॉलो करते हैं तो आपको ये पता होगा कि 440 से 45 के ऊपर इसके टारगेट 460 के थे और आज इसने उस चीज़ को कंप्लीट कर लिया, साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी। कल अगर ये अपने हाई को ब्रेक करता है, कम से कम इसको ब्रेक करना चाहिए, 460 के ऊपर सस्टेन होना चाहिए, देन 75 से 80 तक का टारगेट भी दिखा सकता है। हिंदुस्तान कॉपर की बात करता हूँ, हिंदुस्तान कॉपर में अभी थोड़ा सा रेजिस्टेंस एरिया ले सकता है, 130 के ऊपर सस्टेन जब करेगा तब 135 का फाइनल टारगेट यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। हिंदुस्तान जिंक देखिए शानदार 335 के ऊपर मेरा कॉल था 335 से 40 और ये 360 तक के लेवल आ चुका है। 365 के ऊपर क्लोज करेगा 370 से 75 तक का टारगेट आपको दिखाई देगा हिंदुस्तान जिंक में। जिंदल स्टील की बात करते हैं तो इस स्टॉक्स ने ब्रेकआउट कर दिया, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। जिंदल स्टील भी 380 के ऊपर सस्टेन करेगा, 385 के ऊपर जाएगा, 390 से पंचानवे तक का टारगेट देगा। जेएसडब्ल्यू स्टील इसका इंतजार था इस लेवल के ऊपर ये सस्टेन करने, और 700 के ऊपर निकलने के बाद बहुत ज़्यादा 680 के ऊपर निकलेगा, 700 तक का टारगेट देगा। जेएसडब्ल्यू स्टील की बात करें, जेएसडब्ल्यू स्टील के बाद जो है मोइल, मोइल में देखिए एक ऊपर की साइड में एक रेजिस्टेंस है 180, लेकिन हमें 100 रेजिस्टेंस के टारगेट का वेट करना होगा। अभी 180 का टारगेट आपको मिलेगा, थोड़ा टाइम लगेगा पर आपको 180 के टारगेट मिल जाएंगे जे मोइल में, वेट करें। नेशनल एल्युमिनियम की बात करते हैं, नेशनल एल्युमिनियम भी, भी हमारा 100 और 105 तक का अगला टारगेट दिखा सकता है। एनएमडीसी, एनएमडीसी का नेक्स्ट टारगेट हमारा 150 रुपीज़ का होगा। अगर ये ऊपर कल ब्रेक करता है 148 तक, 150 तक के टारगेट मिलेंगे। रत्नामणि मेटल्स 2000 के ऊपर निकले बाद फिर 2050 से 2100 तक के टारगेट बनेंगे। सेल, सेल में अभी देखिए ऐसा कुछ तो दिखाई नहीं दे रहा सेल में। मैं चार्ट को एक बार छोटा करना चाहूँगा। हम्म, चलिए 110 से 11 12 को ब्रेक करेगा तो 115 से 120 तक का टारगेट बन जाएगा। टाटा स्टील की बात करें, टाटा स्टील में नेक्स्ट टारगेट हमारा बारह सौ रुपये तक का बनेगा। वेदांता, वेदांता में अभी कुछ नहीं कर सकते। वेलस्पन कॉर्प की बात करते हैं, वेलस्पन कॉर्प में देखिए शानदार आज जो लगभग लगभग सात साढ़े सात परसेंट का मूवमेंट, अब ये नया हाई लगाने को तैयार है वेलस्पन कॉर्प। वेलस्पन कॉर्प में अब नेक्स्ट टारगेट एक सौ पचासी से दो सौ तक के टारगेट देखने को मिलेंगे। इसने एक एनआर वाला जो लेवल है उस लेवल को ब्रेक कर देते। देखिए आप काफ़ी समय से ये स्टॉक एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा था, मार्केट के गिरावट की वजह से। आप यहाँ पे देखें, ये देखिए है ना, उसके ऊपर निकलेगा तो एक सौ पचासी से एक सौ पंचानवे तक के टारगेट 200 तक भी दिखा सकता है वेलस्पन कॉर्प। अब चलेंगे ज़रा आईटी की तरफ, और आईटी में सबसे पहले आईटी स्टॉक्स को देख, IT index को देखेंगे। आईटी इंडेक्स ऊपर की साइड में छत्तीस हज़ार चार सौ के ऊपर निकलेगा तो सैंतीस हज़ार तक के टारगेट बनेंगे। इसके वजह से आपको बिरला सॉफ्ट में नज़र रखना है। 500 के ऊपर निकलेगा तो 520 तक का टारगेट बनेगा।
कोफोर्ज की बात करें, कोफोर्ज में अभी कोई लेवल नहीं है, छोड़ देंगे कोफोर्ज को। हैप्पीएस्ट माइंडसेट, इसमें मूवमेंट बन सकता है। हैप्पीएस्ट माइंडसेट में यहाँ पे लेवल इंपॉर्टेंट है, तेरह सौ पैंतालीस से पचास ब्रेक करेगा, चौदह सौ तक के टारगेट बना के देगा। एच सी एल टेक की बात करते हैं, बारह सौ के ऊपर निकलेगा, बारह सौ पच्चीस से बारह सौ पचास के टारगेट। इन्फो एज अंठावन सौ के ऊपर निकलेगा, अंठावन सौ पचास से उनसठ सौ तक का टारगेट दिखाई देगा। इन्फोसिस की बात करें, इन्फोसिस में देखिए बहुत जल्द आपको एक ब्रेकआउट देखने को बन सकता है और ये ऊपर के लेवल आ रहा है सत्रह सौ पैंसठ से सत्तर, वो ब्रेक करेगा तो अट्ठारह सौ तक के टारगेट आपको बना के दे सकता है। अब जस्ट डायल की बात करें, जस्ट डायल ऊपर की साइड में सात सौ पचास के ऊपर निकलेगा, सात सौ पचहत्तर से आठ सौ तक का टारगेट बनाएगा। एल एन टी इन्फोटेक कुछ नहीं, अभी छोड़ देंगे एल एन टी इन्फोटेक को, और ज़्यादा से ज़्यादा छः हज़ार छः सौ को नीचे ब्रेक करेगा तो दो सौ के टारगेट के लिए सेल आउट कर सकते हैं इसको नीचे की साइड में। माइंड ट्रिप बहुत बढ़िया माइंड ब्लोइंग हो जाएगा अगर ये चार हज़ार छः सौ सत्तर से पचासी को ब्रेक करे तो अड़तालीस सौ तक के टारगेट दिखाई देगा। एम्फासिस, एम्फासिस की तरफ आगे बढ़ते हैं और एम्फासिस बत्तीस सौ के ऊपर निकलेगा तो बत्तीस सौ पचास तक के टारगेट और तैंतीस सौ तक के टारगेट भी बना सकता है। पेटीएम ठीक है, अभी डाउनफॉल है, आने देते हैं, नीचे आएगा यहाँ एक इस लेवल पर तेरह सौ चौदह सौ आसपास तब बनेगा। टाटा टीसीएस की बात करते हैं, टीसीएस में ठीक ठाक है, इसमें ऐसे कोई परेशानी नहीं दिख रहा है। टीसीएस यहाँ से ऊपर के लेवल का एक ब्रेकआउट चाहिए हमें छत्तीस सौ चौवन के ऊपर, देन आपको सैंतीस सौ तक के टारगेट बना के दे सकता है। टाटा इलेक्सी की बात करें, टाटा इलेक्सी छः हज़ार के ऊपर सस्टेन करेगा तो बासठ सौ के टारगेट, नीचे की साइड में पाँच हज़ार आठ सौ साठ को ब्रेक करेगा तो पाँच हज़ार आठ सौ, पाँच हज़ार सात सौ तक के टारगेट बनेंगे। टेक महिंद्रा, टेक महिंद्रा में ऊपर की साइड में सोलह सौ पैंतीस के ऊपर निकलने के बाद सोलह सौ पचास से सोलह सौ अस्सी तक के टारगेट बनेगा। विप्रो, विप्रो ऊपर की साइड में छः सौ पचपन के ऊपर निकलेगा, छः सौ साठ से छः सौ पचहत्तर तक के टारगेट बनेंगे। तो ये था फार्मा, मेटल और IT में मेरा व्यू। अब चलेंगे ज़रा फाइनेंशियल स्टॉक की तरफ, और फाइनेंशियल स्टॉक में सबसे पहले बजाज फाइनेंस, देखिए ब्रेकआउट आ गया। कल भी मैंने इस बारे में बात करा था कि अगर ये सात हज़ार दो सौ के ऊपर निकलेगा तो सात हज़ार तीन सौ से चार सौ के टारगेट बनेंगे। आज का हाई सात हज़ार तीन सौ अठहत्तर है, तो लगभग लगभग एक टारगेट कंप्लीट हो चुका है। ऊपर चौहत्तर से पचास, चौहत्तर सौ पच्चीस से तीस के ऊपर निकलेगा तो आपको पचहत्तर सौ तक के टारगेट भी दिखा सकता है, चौहत्तर से पच्चीस से तीस के ऊपर निकल से। बजाज फिनसर्व, बजाज फिनसर्व अप साइड में अट्ठारह हज़ार, बजाज फिनसर्व का अगला लेवल अठारह हज़ार का बनेगा अप साइड में देखिए। उसके बाद ये फिर अठारह हज़ार पाँच सौ से छः सौ तक के टारगेट देगा। चोला फाइनेंस पर नज़र रखिएगा, पाँच सौ अस्सी के ऊपर एक मूवमेंट बनेगा छः सौ के टारगेट के लिए। इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस अभी छोड़ दीजिए, ये सिर्फ रिस्की ट्रेडर वालों के लिए अवॉइड करके चलेंगे। दो सौ साठ का एक लेवल है हर्डल, वो ब्रेक करेगा दो सौ साठ से पैंसठ को, तब दो सौ सत्तर से पचहत्तर का लेवल दिखाएगा। एल आई सी हाउसिंग फाइनेंस की बात करें तो अप साइड में एल आई सी हाउसिंग फाइनेंस में तीन सौ नब्बे के ऊपर निकलने दीजिए, चार सौ, चार सौ पाँच के छोटे टारगेट के लिए आप पोजीशन बना सकते हैं। L N T finance up side में अस्सी से इक्यासी को ब्रेक करेगा तो बेरासी से तिरासी का target. Manappuram finance buy on dip, portfolio stock है, बाय ऑन डिप करना है लंबे समय के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए।
एम एन एम फाइनेंस की बात करें, एम एन एम फाइनेंस देखिए नीचे की साइड में से अगर ऊपर ब्रेक करता है एक सौ छियासठ के ऊपर क्लोज तो एक सौ सत्तर से पचहत्तर तक का टारगेट बनेगा। मुथूट फाइनेंस अप साइड में जाने के लिए रेडी है, पंद्रह सौ पंद्रह या बीस के ऊपर सस्टेन करेगा तो पंद्रह सौ पचास से सोलह सौ तक के टारगेट बनेंगे। अब एस आर ट्रांसफिन की बात करें तो पंद्रह सौ के ऊपर निकलता है एस आर ट्रांसफिन, कल चौदह सौ सत्तर पचहत्तर के ऊपर बोला था, ये अब पंद्रह सौ तक की तरफ आ रहा है। पंद्रह सौ के ऊपर अगर सस्टेन कर गया तो पंद्रह सौ पच्चीस से पंद्रह सौ पचास के टारगेट बनेगा। तो ये था दोस्तों NIFTY के फार्मा, मेटल, आईटी और FINANCIAL स्टॉक में मेरा अपना व्यू। अगर पसंद आया तो ज़रूर फीडबैक दें। अब चलेंगे अगले, अगले वीडियो में मिलेंगे। और टेलीग्राम चैनल और साथ ही RK TRADING मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर सकते हैं, लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के साथ साथ स्टडी मटेरियल प्राप्त करने के लिए। तो मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।